पूर्व सांसद pappu yadav arrest. इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है Patna से, जहां मधेपुरा के पूर्व सांसद और जन अधिकार पार्टी के सुप्रीमो राजीव रंजन उर्फ पप्पू यादव को गिरफ्तार कर लिया गया है। जानकारी के मुताबिक उन पर सरकारी कामों में बाधा डालने और लॉकडाउन के नियमों का उल्लंघन करने का आरोप लगा है। उन्हें गिरफ्तार करने के लिए Patna कोतवाली डीएसपी समेत पांच थानों के थाना प्रभारी उनके आवास पर पहुंचे। पप्पू ने पुलिस को आश्वासन दिया कि कोरोना के दौर में वे घर से बाहर नहीं निकलेंगे। उन्होंने इसकी लिखित कॉपी भी कोतवाली डीएसपी को सौंपी, लेकिन पटना पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया और गांधी मैदान थाना ले गई है। बता दें, गिरफ्तारी के समय पप्पू अपने समर्थकों के साथ बैठकर रणनीति बना रहे थे कि वे आज किन-किन इलाकों में और किस-किस अस्पताल में जाएंगे। हाल ही में पप्पू लगातार कोरोना काल में अस्पताल, शमशान और अलग-अलग जिलों में घूमकर कोरोना पीड़ितों की मदद कर रहे थे। सरकार के काम पर सवाल उठा रहे थे। सात मई की शाम में छपरा पहुंचकर उन्होंने बीजेपी सांसद राजीव प्रताप रूडी के आवास पर 25 से अधिक एम्बुलेंस छुपाकर रखने के मामले को उजागर किया था, जो काफ़ी सुर्खियों में रहा। पप्पू ने रूडी पर केस दर्ज करने की मांग की थी। बाद में उल्टा छपरा में पप्पू यादव पर ही केस दर्ज हो गया। इसके बाद Patna में भी कोरोना गाइडलाइन को लेकर पप्पू पर एफआईआर दर्ज की गई। वहीं गिरफ्तारी के बाद पप्पू ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि कोरोना काल में जिंदगियां बचाने के लिए अपनी जान हथेली पर रखकर जूझना अपराध है, तो हाँ, मैं अपराधी हूँ। पीएम साहब, CM साहब, दे दो फांसी या भेज दो जेल। झुकूंगा नहीं, रुकूंगा नहीं, लोगों को बचाऊंगा, बेईमानों को बेनकाब करता रहूंगा। वहीं पप्पू यादव की गिरफ्तारी के बाद सोशल मीडिया पर बिहार सरकार के खिलाफ लोगों का ज़बरदस्त गुस्सा देखने को मिल रहा है।